Praise the Lord. Yes, पिछले दिनों में हमने देखा था कल प्रेरितों का काम उसका ग्यारह अध्याय वचन एक से अठारह। हालेलुया। वहां पे कंटिन्यूएशन होता है कैसे पतरस कॉर्नेलियस के परिवार से हाले कायसरिया से लौटने के बाद जो लोग यहूदी विश्वास से यीशु मसीह को विश्वास करने में आए थे, यानी व्यवस्था को छोड़ के यीशु मसीह के सुसमाचार को विश्वास करने आए थे, वो लोग पतरस को चार्ज लगाए कि आप कैसे अन्य जाति के लोगों के साथ खा सकते हो, रह सकते हो। और उस समय पतरस ने बताया कि कैसे परमेश्वर का दर्शन आया कि हम किसी को अन्य जाति ना समझे और ये सुसमाचार सबके लिए है। वो गवाह वो गवाही पतरस ने दिया और लोग समझ गए और परमेश्वर का धन्यवाद दिए। हालेलुया। ये घटना वहां पे खत्म होता है और उसी समय साइड बाय साइड एक और घटना घटता है जो वचन 19 से 30 के बीच में है और ये बहुत ही मजेदार है। हालेलुया। एक्चुअली हम लोग देख रहे हैं कि प्रेरितों के काम में कलीसिया का शुरुआत हुआ है और वो यहूदी लोगों के अंदर ही सीमित था। अब धीरे धीरे आठवें अध्याय से हम देख रहे हैं, धीरे धीरे लाइक परमेश्वर ही ऐसा कर रहा है कि ये दूसरे जगहों में अन्य जातियों में भी फैल रहा है। हालेलुया। और पर्टिकुलरली हमने देखा कि अध्याय नौ में कैसे यीशु मसीह ने साउल को कहा कि तुझे मेरे लिए अन्य जातियों में गवाह ठहरना है। फिर हम दसवें अध्याय में देखते हैं पतरस को परमेश्वर ने दर्शन के द्वारा कहा कि अन्य जातियों के बीच में जा। हालेलुया। अभी ग्यारह अध्याय में फिर से उसी का और एक झलक हम देखने वाले हैं। Hallelujah, glory to Jesus. अभी क्या हुआ, अगर आपको याद होगा प्रेरितों का काम उसका अध्याय आठ वचन एक में हमने एक विषय को देखा था, थोड़ा सा पढ़ लें उसको।
उसी दिन यरूशलेम की कलीसिया पर बड़ा उपद्रव होने लगा और प्रेरितों को छोड़ सब के सब यहूदिया और सामरिया देशों में तितर-बितर हो गए।
यरूशलेम में कलीसिया के ऊपर बहुत बड़ा सताव आया और विश्वासी लोग बहुत सारे जगह में तितर बितर हो गए थे। हालेलुया। अभी हम ग्यारह अध्याय के वचन उन्नीस से इक्कीस को पढ़ेंगे, वर्स नाइनटीन टू ट्वेंटी वन। हालेलुया। तो आठवें अध्याय में हमने देखा कि स्तेफान को जब मारा गया उसके बाद कैसे कलीसिया के ऊपर भारी सताव आया और भारी सताव आने के चलते विश्वासी लोग तितर बितर हो गए थे। ओके, अभी हम ग्यारह अध्याय के वचन उन्नीस से इक्कीस तक पढ़ेंगे।
तो जो लोग उस क्लेश के मारे जो स्तिफनुस के कारण पड़ा था तितर बितर हो गए थे, वे फिरते फिरते फिनीके और कुप्रुस और अंताकिया में पहुँचे, परंतु यहूदियों को छोड़ किसी और को वचन ना सुनाते थे। परंतु उनमें से कितने कुप्रुसी और कुरेनी थे जो अंताकिया में आकर यूनानियों को भी प्रभु यीशु का सुसमाचार की बातें सुनाने लगे और प्रभु का हाथ उन पर था और बहुत लोग विश्वास करके प्रभु की ओर फिरे। आमीन।
Hallelujah, glory to Jesus. देखिए, स्टीफन के जलते उसके बाद जो यरूशलेम में कलीसिया के ऊपर सताव आया और यहाँ पे लोग तितर बितर हो गए थे, उनमें से कुछ लोग, हालेलुया, देखिए हम आठ अध्याय में एक और विषय भी पढ़े थे कि कुछ लोग समरिया को भी चले गए थे, यू नो, और वहाँ पे फिलिप के द्वारा जैसे काम हुआ था, यू नो। आज हम देख रहे हैं कि और कुछ लोग, <clears throat> लाइक मैं, अ, अ, मैंने इंग्लिश में नोट बनाया है तो इंग्लिश में उनका नाम पढ़ रहा हूँ, लाइक फोइनिसिया, साइप्रस और एंटियोक, इन जगहों में वो लोग चले गए। हालेलुया। और एक बात बहुत ही आनंद का विषय है कि ये लोग जहाँ भी गए सुसमाचार को प्रचार किया, मगर एक लिमिटेशन था, ये यहूदियों के बीच ही प्रचार करते थे। मगर फिर लिखा गया है साइप्रस के कुछ विश्वासी ये एंटियोक को आके अन्य जातियों के बीच में भी, लाइक यूनानी लोगों में भी सुसमाचार को प्रोक्लेम करना स्टार्ट किया। Hallelujah, glory to Jesus. Like धीरे धीरे लोगों का दिमाग भी खुल रहा है कि ये सुसमाचार सबके लिए है। हालेलुया। मैं जानता हूँ कि लाइक मैं जो पॉइंट आपको बता रहा हूँ शायद इसको आप उतना रिलेट नहीं कर पाएँगे, क्योंकि हम लोग जब से मसीहत को जानते हैं हमें मालूम है कि ये तो सबके लिए है। मगर मैं आपको एक विषय बताना चाहता हूँ कि पहले से ऐसा नहीं था। पहली कलीसिया उनको यही समझता कि ये सिर्फ यहूदियों के लिए है, यहूदियों का उद्धार के लिए है, यीशु मसीह यहूदियों का मसीहा है। हालेलुया। इनको समझाने के लिए, इनको बताने के लिए यीशु मसीह को साउल को उठाना पड़ा। Hallelujah, glory to Jesus. पतरस को दर्शन देना पड़ा। धीरे धीरे लोगों का दिमाग खुल रहा है, यू नो। हालेलुया। और देखते हैं कैसे वहाँ पे विश्वासियों का संख्या बढ़ने लगा है। Glory to Jesus. ये जो एरियाज हम लोग पढ़ते हैं, फोइनिसिया, साइप्रस है, एंटियोक, सॉरी, ये जो जगह सब है, ये यरूशलेम से लगभग 480 किलोमीटर कम से ज्यादा, लाइक साढ़े चार सौ से 500 किलोमीटर के बीच का रास्ता है। इतने दूर तक सुसमाचार फैल गया। Hallelujah, glory to Jesus, glory to Jesus. अभी हम, अ, वचन पढ़ेंगे, वचन 22 से 26, वर्स 22 टू 26।
तब उनकी चर्चा यरूशलेम की कलीसिया के सुनने में आई और उन्होंने Barnabas को अंताकिया भेजा। वो वहाँ पर पहुंचकर और परमेश्वर के अनुग्रह को देखकर आनंदित हुआ और सबको उपदेश दिया कि तन मन लगाकर प्रभु से लिपटे रहो, क्योंकि वह एक भला मनुष्य था और पवित्र आत्मा से परिपूर्ण था और बहुत से लोग प्रभु में आ मिले। तब वो Saul को ढूँढने के लिए तरसुस को चला गया और जब उनसे मिला तो उसे अंताकिया में लाया। और ऐसा हुआ कि वे एक वर्ष तक कलीसिया के साथ मिलते और बहुत लोगों को उपदेश देते रहे और चेले सबसे पहले अंताकिया ही में मसीही कहलाए।
Hallelujah, glory to Jesus. अब अंताकिया में और इन सब जगहों में ऐसे काम हो रहा है बोल के यरूशलेम के कलीसिया को मालूम हो गया और उन्होंने किसको भेजा वहाँ पे? Barnabas को। पतरस भी था, यूहन्ना भी था, मगर उन्होंने Barnabas को भेजा। इसका कारण क्या हो सकता है मालूम है? एक वचन को हम देखते हैं, प्रेरितों का काम उसका चार उसका छत्तीस।
और यूसुफ नाम कुप्रुस का एक लेवी था, जिसका नाम प्रेरितों ने Barnabas अर्थात शांति का पुत्र रखा था।
Barnabas कहाँ का था?
कुप्रुस का एक लेवी।
एग्जैक्टली। ये जो अभी हम प्रेरितों के ग्यारह अध्याय में पढ़ रहे हैं, जो एरियाज हैं, जो साइप्रस या किप्रुस जो हिंदी में बोल रहे हैं, इस एरिया में अब सुसमाचार फैल गया है और Barnabas जो है वहीं का था। हालेलुया। तो हम एक विषय को देखते हैं कि कलीसिया ने कौन सीनियर है ऐसे बोल के नहीं भेजा है, मगर एक जो पवित्र आत्मा में पूर्ण है, विश्वास में पूर्ण है, अच्छा व्यक्ति है, उसको पहले वहाँ पे भेजा क्योंकि वो वहाँ से बिलोंग करता था। Hallelujah, glory to Jesus. ये बहुत ही अद्भुत है कि कलीसिया कैसे बुद्धि के साथ काम करता था। Glory to Jesus, glory to Jesus, hallelujah. और वहाँ पे पढ़ते हैं कि Barnabas वहाँ पे जाने के बाद वो लोगों को उत्साहित किया और विश्वासियों की संख्या और बढ़ गया। फिर Barnabas जाके आ, Saul को ढूंढता है, फिर उनको लाता है, फिर एक साल तक वो लोग वहाँ पे रह के कलीसिया को बढ़ाते हैं, एम्पावर करते हैं और वहाँ पे संख्या बहुत बढ़ जाता है। और जो सबसे मजेदार चीज जो छब्बीसवें आयत में लिखा गया है कि सबसे पहले अंत्योखिया में, एंटियोक में चेले लोगों को, विश्वासी लोगों को क्रिश्चियन बोल के कहा गया। Hallelujah, glory to Jesus, glory to Jesus. बहुत ही आश्चर्य का बात है कि मसीहत को फैलाने के लिए उनको कोई मूवमेंट स्टार्ट करना नहीं पड़ा, कोई ऑर्गेनाइजेशन भी स्टार्ट करना नहीं पड़ा।
मगर लोग अपने आप इनको क्रिश्चियन बोलने लगे। Glory to Jesus, glory to Jesus. अगर इसी चैप्टर का आप कमेंट्री फॉलो करेंगे तो वहाँ पे एक फुटनोट लिखा जाता है कि एंटियोक में, अंत्योखिया में, इस रीजन में जब चर्च ग्रो किया, वो चर्च प्रॉस्परस भी होने लगा। हालेलुया। और एंटियोक एक ऐसा जगह बना जो बहुत सालों तक उसके आसपास के बहुत सारी कलीसिया का एक सेंटर ठहरा, जहाँ पे लोग आते थे, मिलते थे और वहाँ पे मिशनरी लोगों को सेंड किया जाता था। हालेलुया। लाइक वो फाइनेंशियली बहुत प्रॉस्परस हो गए थे और एक सेंटर ऑफ मिनिस्ट्री हो गया था। ग्लोरी टू जीसस। ये बहुत ताजुब की बात है कि सताव के चलते कुछ लोग वहाँ पे गए और वहाँ पे अभी लाइक, uh, चेले इतने बढ़ गए हैं, उनका परिचय लोगों के बीच आने लगा है और एक मिशनरी सेंटर बन चुका है। Hallelujah, glory to Jesus, glory to Jesus. अभी नेक्स्ट पेज पढ़ेंगे, वचन 27 से 30।
उन्हीं दिनों में कई भविष्यद्वक्ता यरूशलेम से अंताकिया में आए। उनमें से अगबुस नाम एक ने खड़े होकर आत्मा की प्रेरणा से यह बताया कि सारे जगत में बड़ा अकाल पड़ेगा, और वो अकाल क्लौदियुस के समय में पड़ा। तब चेलों ने ठहराया कि हर एक अपनी अपनी पूंजी के अनुसार यहूदिया में रहने वाले भाइयों की सेवा के लिए कुछ भेजे, और उन्होंने और उन्होंने ऐसा ही किया। और Barnabas और Saul के हाथ प्राचीनों के पास कुछ भेज दिया।
Hallelujah, glory to Jesus. मैंने अभी आपको कहा था कि ये कलीसिया प्रॉस्परस बन गया था, यू नो। अभी हम देखते हैं कि कलीसिया में पहली बार Prophetic grace देखने को मिलता है। आमीन, हालेलुया। और यरूशलेम में कुछ भविष्यद्वक्ता हैं, वो भी अंत्योखिया को आते हैं, एंटियोक को आते हैं। मेरे प्यारों, बहुत बार ये कहा जाता है कि प्रॉफिट सिर्फ पुराने करार में होते थे, प्रॉफिट्स नए नियम में नहीं होते हैं। मगर आज यहाँ पे हम पढ़ रहे हैं कि कैसे भविष्यद्वक्ताओं का एक दल अंत्योखिया की कलीसिया में आया, एक दल आया बोल के लिखा गया है। और कई बार हमें कहा जाता है कि आजकल जो प्रॉफिट्स हैं सिर्फ प्रेडिक्ट करते हैं कि क्या होने वाला है, क्या नहीं होने वाला है। एक्चुअली प्रोफेसी मतलब वचन को समझाना है। मगर इसी बाइबल में हम लोग पढ़ते हैं कि ये लोग वचन नहीं समझा रहे हैं, वो भी जरूर समझा रहे होंगे, मगर पर्टिकुलरली फ्यूचर भी प्रेडिक्ट कर रहे हैं कि अकाल पड़ने वाला है। और उसी प्रोफेसीज को बेस करते हुए वहाँ के लोगों ने फंड रेज किया और यहूदिया की कलीसिया को, ब्रदर्स लोग, भाई बहन लोगों को भेजने का व्यवस्था किया। हालेलुया। और ये सारे ऑफरिंग को उन्होंने साउल और Barnabas के द्वारा उन्होंने भेजा। Praise the Lord, hallelujah, glory to Jesus. हम इस वचनों से क्या सीखते हैं? ग्लोरी टू, पहला विषय लर्निंग ये है, you don't have to ask God to use you. आपको परमेश्वर के पीछे नहीं पड़ना है कि वो आपको इस्तेमाल करे। If you are really ready, अगर आप सच में तैयार हैं परमेश्वर के लिए, अगर Great Commission आपके DNA में बस चुका है, तो आपको सताव के द्वारा भी परमेश्वर यूज करेगा। देखिए, पहली कलीसिया को परमेश्वर ने सताव के द्वारा इस्तेमाल किया कि तुम जाओ, इधर से तुम जाओ, यरूशलेम से जाओ, क्योंकि परमेश्वर जानता था इनके अंदर DNA है, सिर्फ समझ की कमी है। ये जहां कहीं भी जाएंगे मेरे सुसमाचार को फैलाएंगे। प्रेरितों का काम एक का आठ को फुलफिल करने के लिए परमेश्वर ने प्रेरितों का काम आठ के एक को अलाउ किया। Hallelujah. God used Acts chapter 8 verse 1 to fulfill Acts chapter 1 verse 8. 1:8 में क्या लिखा है? Acts 1:8 में क्या लिखा है? प्रेरितों का काम एक अध्याय आठ वचन में क्या लिखा है? पढ़ लो थोड़ा।
परंतु जब पवित्र आत्मा तुम पर आएगा तब तुम सामर्थ पाओगे और यरूशलेम और सारे यहूदिया और सामरिया में और पृथ्वी की छोर तक मेरे गवाह होगे।
जब पवित्र आत्मा तुम्हारे ऊपर आएगा तुम मेरे लिए गवाह ठहरोगे, यरूशलेम में, यहूदा में, समरिया में और दुनिया के छोर तक। अभी आठ का एक पढ़िए, अध्याय आठ का एक।
उसी दिन यरूशलेम की कलीसिया पर बड़ा उपद्रव होने लगा और प्रेरितों को छोड़ सब के सब यहूदिया और सामरिया देशों में तितर-बितर हो गए।
हालेलुया। कनेक्शन देख रहे हैं, यहूदिया और समरिया के देशों में तितर बितर हो गए हैं और अभी ग्यारह अध्याय में अंत्योखिया तक पहुंच गए हैं, दुनिया के छोर तक। ये कैसे हुआ? एक सताव को परमेश्वर ने अलाउ किया। हालेलुया। तो मैंने जो पहला पॉइंट बोला, अगर आप तैयार हैं तो परमेश्वर आपको बाय फोर्स यूज करेगा। इनको सताव के द्वारा यूज किया। कई बार लोग बोलते हैं प्रभु मुझे इस्तेमाल कर, इस्तेमाल कर। परमेश्वर यही देखता है कि तू तैयार नहीं है, तू डेडिकेटेड नहीं है, तू सरेंडर, तेरा सरेंडर मैं देख नहीं पा रहा हूं, तेरे DNA में अभी तक Great Commission नहीं है।
तो प्रचार को एक काम समझता है, ये एक DNA है। हालेलुया। हमारे उड़िया में कहावत है, ढेकी जेन के भी गोले कुटबा। हालेलुया। यदि ढेकी नहीं से तो के कुटबा ले यूज करवा। हालेलुया। समझ पा रहे हैं? ग्लोरी टू जीसस। जब DNA में होगा तो परमेश्वर आपको ऐसा ही इस्तेमाल करेगा। ग्लोरी टू जीसस। हालेलुया। दूसरा पॉइंट, कलीसिया ने Barnabas को वहां पे भेजा। दूसरे लोगों को भेज सकते थे, मगर जो व्यक्ति वहां से कनेक्टेड था पहले उसी को भेजा। ग्लोरी टू जीसस। देखिए, ये एक विजडम का काम है। ग्लोरी टू जीसस। हम लोग हमारे एरिया के एक, एक, एक दिया स्वरूप है। हम लोग जब, अ, जिस एरिया में हम लोग बिलोंग करते हैं वहां पे लोगों को कनेक्ट कर पाते हैं। जब हमारे जीवन में लोग बदलाव देखते हैं तो हमारे दोस्त, हमारे रिलेटिव्स, वो लोग कनेक्ट कर पाते हैं, यू नो। हालेलुया। और हम देखते हैं कैसे Barnabas के द्वारा उस एरिया में बहुत बेदारी आया। और फिर Barnabas ने Saul को बुलाया और दोनों ने एक साल तक मिलकर वहां पे लेबर किया, टीचिंग का, प्रीचिंग का, वचन का, प्रार्थना का। और फिर लोगों ने ये सारे कलीसियाओं के जो विश्वासी थे इनमें मसीह को देखा, इन्होंने क्राइस्ट को देखा और इनको पहले लोगों ने क्रिश्चियन कहा। क्राइस्ट का मतलब मालूम है? अगर आप पैशन ट्रांसलेशन में से इस वचन को पढ़ेंगे तो सही में समझ पाएँगे। प्रेरितों का काम ग्यारह का छब्बीस, पैशन ट्रांसलेशन से थोड़ा पढ़िए।
Together, Saul and Barnabas ministered there for a full year, equi- equipping the growing church and teaching the vast number of new converts. It was in Antioch that the followers of Jesus were first revealed as anointed ones. Hallelujah.
They were first revealed as anointed one. Glory to Jesus. देखिए, जब हम उड़िया में, हिंदी में पढ़ते हैं तो क्या बोलते हैं? हम पहले क्रिश्चियन बोला गया, एक नाम नहीं बोला गया। लोगों ने एक रेवलेशन को देखा कि ये लोग अलग हैं, ये लोग अनॉइंटेड हैं। लोगों में, लोगों ने कलीसिया में अनॉइंटिंग को देखा, हर एक विश्वासी में अनॉइंटिंग को देखा।
Glory to Jesus, glory to Jesus. हमने पहले भी पढ़ा कि इनके द्वारा बड़े-बड़े काम होते थे। कलीसिया अभिषिक्त है। क्रिश्चियन जो वर्ड है उसका मतलब ही अनॉइंटेड है। Glory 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 glory. सबसे पहले लोगों ने यरूशलेम की कलीसिया को क्रिश्चियन बोल के नहीं कहा, मगर अंत्योकिया की कलीसिया को लोगों ने देखा इनका जीवन अनॉइंटेड है। मेरे प्यारों, मिनिस्ट्री सिर्फ योजनाओं से, प्रोग्राम से, मीटिंग से नहीं होता। Our life is our branding. अगर हमारा लाइफ अनॉइंटेड है, पीपल विल सी इट. लोग देखते हैं, लोग डिफरेंसेस को जानते हैं। हालेलुया। कई बार क्या होता है कि मिनिस्ट्री मतलब लोग कुछ स्टार्ट करना चाहते हैं, चलो हम एक मिनिस्ट्री स्टार्ट करते हैं, हम मिनिस्ट्री में ये प्रोग्राम स्टार्ट करते हैं, वीकली प्रेयर मीटिंग स्टार्ट करते हैं। ये सारे अच्छे विषय हैं, मगर सवाल ये है क्या हम एक अभिषिक्त जीवन को जी रहे हैं? Glory to Jesus, hallelujah. अगर आप ट्रांसलेशन वगैरह फिर से चेक करेंगे तो इसमें पवित्रता को लोगों ने देखा। लोगों के जीवन में एक भयंकर पवित्रता को देखा और अभिषेक को देखा, और लोगों ने कहा कि ये लोग अनॉइंटेड है। Hallelujah, glory to Jesus, glory to Jesus, hallelujah. तीसरा विषय हम देखते हैं कि कलीसिया के ऊपर भविष्यवाणी का ग्रेस आया, अनुग्रह आया, और Agabus ने कैसे एक अकाल को प्रेडिक्ट किया और कलीसिया ने इसको विश्वास किया और उसी हिसाब से उन्होंने योजना बनाया। हमारे जीएफएम के लिए प्रोफेसीज हैं, कितने लोग हम विश्वास करते हैं,
Yes, amen.
और उस प्रोफेसी को लेके लोगों ने फंड रेज किया। वो अकाल नहीं पड़ा था मगर फंड रेज हो चुका था। ग्लोरी टू जीसस, हालेलुया। एक प्रोफेसी काफी था लोगों को विश्वास में खड़े होने में कि हम जीएफएम परिवार, जीएफएम के ऊपर जो प्रोफेसीज है विश्वास करते हैं और फाइनेंशियली खड़ा होने की कोशिश करते हैं। ग्लोरी टू जीसस, हालेलुया। चौथा विषय, ये कलीसिया प्रॉस्परस बन चुका था और हम देखते हैं कि यहाँ पे अकाल तो हर जगह आना था, मगर मदद यरूशलेम से यहाँ नहीं आया।
मगर अंत्योखिया से यरूशलेम को गया, नीचे से ऊपर को गया, ऊपर से नीचे को नहीं आया। कई बार लोग मिनिस्ट्री में यही समझते हैं कि अगर कोई कुछ हो जाए, आ, कोई प्रॉब्लम हो जाए, जो भी हो जाए, तो हमारे जो हेड ऑफिस है, जहां से हमने सुसमाचार पाया है, जहां से हमारे लीडर्स लोग हैं, वहीं से मदद आएगा। मगर ये कलीसिया उसको बदला रहा है, ये उस वचन को पूरा कर रहा है कि सुसमाचार देने वाले लोग सुसमाचार के द्वारा जिएंगे। तो जहां से सुसमाचार आया है उनके पास ये लोग एक आभारी होते हुए इस अकाल के समय जो प्रोफेसी के द्वारा प्रेडिक्ट हुआ है, वो उनको अपना मदद भेज रहे हैं बोलने के लिए, we are blessed by you. और इस अकाल के समय में हम आपके लिए ब्लेसिंग होना चाहते हैं, not top to bottom but bottom to top. मेरे प्यारो, इसलिए हमारे जीएफएम की कलीसिया में ऑफरिंग, सीड सो करने के लिए इतना सिखाया जा रहा है आजकल, क्योंकि हमें बिब्लिकल प्रिंसिपल के अनुसार ही चलना है। आमीन, हालेलुया, ताकि बिब्लिकल ब्रेक थ्रू हम लोग देखें। आमीन। I hope you are blessed. God bless you everyone.